हालो फ्रेंड्स राधी राधे आप सब का मैं फिर से अपने योटेव इवानेटिंग चैनल पर स्वागत करती हूं और मैं फिर आप सभी के लिए एक और काना जी की प्यारी सी पुशाक लिए कराई हूं जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो ने ये मैं चाल नंबर काना जी अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और कमेंट बॉक्स में जरूर लिक्तर बताईएगा कि आप सभी को मेरे वीडियो कैसी लगी अच्छाली इसको बनाना शुरू करते हैं इसके लिए सबसे में पहले मैंने इस तरी की बन इसके लिए हम यहां से शुरू करेंगे यह इसका चोली की बाचु है कि इसको शुरू करें अब सबसे पहले हम तीन चैन लेंगे एक डो और यह तीन इसी के अंदर से हम तीन सिंगल डबल क्रोश्य बना देंगे पहरी तो ये होगी तूसरी ये और तीसरी ये तो तीन सिंगल डबल क्रोश्य होगी और पाक चेन देंगे एक तो तीन चर और ये पांच अब हमें एक छोड़ना है और यह तीसरी बॉक्स में, फिर से तीन सिंगल डावल ग्रोषया बनाना है, इस तरीके से तैन सिंगल डावल ग्रोषया हमें फिर से बनाना है, एक, दो, और यह तीन, फिर से हम फाइप चैने ले लएगें, पाँच November ने ले suburbs, कि अब तीन सिंगल अब उच्छय बना लेंगे एक लो और यह तीम उच्छ यह इसी तरीके से आम अपनी पर्स्टों को बना कर क्यार कर लिए हैं यहाँपे ऐखेंच मैंने अपनी पहली रूए फर्स रू बना कर यह ही हमारी फिर्स्ट रों पर तयार चाहिक्त इस तरीक रों के लिए इस इस तरीक रों से लिए जंटा लिए हैं इस तरीके से फ़ले हैं अपर उसको यहां से जोइन कर दिनेंगे अब हम चार चीन देनेंगे इस तर पिसे जोनने कर देजिए एक दो तीन और यह चार और इस सरकेसे दो बार लखुटेंगे और इसी में से हमें इस चेन को बना देना एक यह एक होगी यह दो होगी तीन चार पांच और यह च्छे तोटर ने एक ही के अंदर शैस तरके की बना देने हैं और फिर दो चेन देंगे फिर से तरके से दो रावन लेंगे और अली चेन में फिर से छे बना देनेंगे अधिक है में अधिक है अधिक ट्रक आप डिने इंग शैने शैना अधिक चल्गे में पांच़ मुझा और यह इसे दो चेन और इसे देर के से हम अपनी पूरी दूए कंप्रियू प्रिए कर देंगे इस तरह से संद्र पर दागा पर आप बाते हम इसकी थार्ड रोपर पर सेकेंड अब आते हैं थर्ड रोपर इस रोटर इसके लिए मैंने बेबी पिंक लिए हैं परिसे एक नॉट बना लेंगे प्यार असा ऐसे पर इसको यह से टोड़े हैं कि इस तरीए फिर हमने तींचेन एक दो ंफे इसी में से एक और सिंगल ड्रॉश्य हम बनाने हो आसे हर चेन में हमें दो दो सिंगल ड्रॉश्य बनाके त्यार ख लेना है आसे हर चेन में मेरे वीडियो और आप सब को अच्छी लगते है तो प्लीज इसे लाइक शेर सब्सक्राइब का ना मत भूलेगा इसे शेर जरूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताएगा कि आपको मेरी पोश्चा के मेरे डिजाइन कैसे लगे इस तरीके से इसके बाद हम तूचीन बनाएंगे और इसको इस तरीके से यहां ज्वाइन करेंगे यह कुछ इस तरीके से बनकर आएगा फिर दूचीन बनाएंगे एक तो और फिर यहां पर सिंगल स्टिच से इसको जॉइन करेंगे ऐसे फिर तींचीन एक तो ती और फिर से हर चेन में सिंगल रभी खुश्या बनानेंगे दो तो करेंगे इस तरह की से हर चेन में तो प्रेंट समी स्रों को भी इसी तरह के से बना करेंगे पूरा कर लेते हैं हर चेन में बना रहे हुं है तो दो सिंगल रभी खुश्या आए ऐसी तो इसी दो चेनी एक तो और इसी के अंदर ऐसे ले जाकर इसी में इस तरह के से बना लेते हैं सो मैंने अपनी थर्ड रो भी बना कर कंप्लीट कर ली है अब इसको हम इस तरह के से जॉइन करेंगे और इस थाले को फिर से हम फट कर लेंगे देखे प्रैंस यह कुछ इस तरह की से बनकर आएगा अब आते हम इसकी फोर्ट रो की तरफ उसके लिए फिर से मैंने यह ग्रीन कर दागा लिया है सबसे पहले हमें एक नॉट पना लेंगे ऐसे और यहां से इसको जॉइन कर लेंगे ऐसे इससे तीन चैन दो तीन और फिर से हमें इसी चैन में तीन सिंगल डबल कुश्या हम फिर से बना लेंगे इसकी लीफ का लॉप देगा इसमें पत्ती चासा लॉप देगा इससलिए मैंने गरिंकल एड़ किया है एक दो तीन अब इसमें पांट चैन देंगे एक दो तीन चार पांच और इसको इस तरीके से टरन करेंगे घ्मालेंगे और यह जो है ना बन टू थ्रीज तर्ड रो म तीन, चार, पाँच और आजएमें हम इस तरफ इस तरफ पिर से तीन चैन, एक, दो, तीन पिर से इस में तीन सिंगल डबल पुश्अ बनानी है, एक दो और यह तीन, फिर से हम पातचेन 1,2,3,4,5 और 8,2,3 एसे पीछे से 1,2,3 जोर्ण करेंगे इसे पातचेन, इसी तरीके से हम अपने इस रो को भी बना कर complete कर लेगे और यहांपे इसको जोर्ण कर लेंगे तो इस रो को भी हम बना कर तयार कर लेते हैं मैंने अपनी ये रो भी बना कर कम्प्लीट कर ली है इस तरीके से अब फिर से हम इसको इस तरीके से कट कर लेंगे और इस धागे को अंदर की तरफ कर लेंगे इस तरीके से इसको अंदर कर लेंगे इस तरीके से इसको अंदर कर रहेगा अब हम फिर से अपना मेजिंटा धागा रानी कलर जोड लेते हैं फिर से एक नॉट बना लेते हैं कि ऐसे हैं और इसको यहां पर यहां से कर लीजिए यहां से कर लीजिए इस तरीके से इसको जोइन कर लेंगे फिर से एक दो तीन चैन बना जी चार चैन और इस तरीके से हर रो में छह चैन बैटल्स बना देंगे यह मेरी दो हो गई है कि इन हो गई है चार पांच और यह चैन फिर से दो चैन एक तो पिर इसकी अगली वादिस में इस चैन में इसी तरीके से चैन बना लेंगे फिर पैटल्स बना लेंगे चैन लाइंगे चैन लाइंगे तो चर मतो यह चार बना लाइंगे चार पमाचार पात्स इस तरीके से इसे घुहना होंगे कम्प्रीट कर लेंगे हैं फिर से दो चेन एक तो और इसकी यह चुह है पत्ता इसके बाद बाली चेन में फिर से इसको हम जोइन कर लेंगे इस तरीके से फिर से इस तरीके से हर चेन में 6-6 लाइन्स की इसकी बना लेंगे चलिए हम इस रोग को भी बनाकर पूरा कर लेते हैं जैसा कि आप सब भी देख सकते हैं मैंने अपनी रोग भी बनाकर कम्प्लीट कर ली है और इसको हम इस तरीके से जॉइन कर लेंगे फिर से पर अपाट आप मेरे मि'll क्वर्णज इसके इस हिस्सें में ज्यूइन करेंगें यहां जॉइन नहीं करना इसकी इस हिस्सें में ज्यूइन करना है और यह द्रहal P अтора अटावा दिख रहा है इसको अंदर की तरफ इस तरिके से को रोचय से अंदर कर आए हर यह रीक्ट से तरफ रहेगा अब फिर से हम अपना पिंक लगा लेंगे कि इसा हा नॉट बना लेंगे और से इस तरी के सी जोइन के लिए आ कि इससरी में और एक ही हर चेन के अन्दर दोड़ेकं जोउने हैं इसकी हिए too को भी हम बनाकर कम्प्रीट कर लेंगे हर चेन में दो-दो सिंगल डबल प्रोश्या बनाने लिए इस तरीकी से इस होशाग को बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने बेबी बूल का यूज किया है आप चाहे कोई भी बूल यूज कर सकते हैं यह हर बूल में बनकर बहुत सुन्दर लगी है इस तरीके से जैसी हमने अपना एक पैटल कम्प्लीट किया यह हमारा एक पत्ता हो गया फुड़ा फिर से दो चेन देंगे और इसके अंदर जॉइन कर देंगे इस तरीके से येस फिर दो चेन एक तो अब इस चेन में यहां स् कोरेंस आपना सिंगल दबलकोश्या फटक है चेन में दो यह बनाना है और इसी त्रीकेसा देंटेंगे ता यह को मैंनेます यह बश्योग इस दर परषाण करने को इस तरीके से अंदर के तरफ प्रोशी से अंदर करने के इस तरीके से देखिए किता सुन्दर लग रहा है अब हम इसकी अबली रोकी तरफ चलते हैं फिर से हम ग्रीन धागा लेंगे इस तरीके की और इसको जोइन कर लेंगे इस तरीके से पहले हमने यहां जोइन कर दिया यह पाँच चेन डी और फिर यह पैटल को गुमाया प्थे को और फिर एक दो तीनCD में इस तरीखेसे डोल लिया फिर से हमने कि पाँच चेन बनाई पिर इसकी अग्ली चेन में पिर जोल देंगे इसको ए-गडी. 3-4 चेन बें इस तिरीके से जॉन कर दिने का एंइए इसको फिर से 5 चेन लेक तो तीन चार ये पांच हो पार से च्छे बें डिया इस जोड़़ दिने इस तरीके से रहाँ पर एक दो पिर से तिन सिंगल डबल क्रोश्य बनाएंगे एक तो यही हो गया जिसके चेन बनाई हमने तीन दूस्ता और यह तीस्ता इस तरीके से यह से पांच चेन एक दो ती चार और यह पांच इसी तरीके से थर्ड पूर्थ में जिसमें आप डालना चाहें बैलन्स बनाएंगे इस तरीके से इन चेनों को जोड़ते जाएंगे हम एक दो तीन चार और इदर कर लीजिए पांच प्रेश चाहें इस तरीके से इस तरीके से इस तरीके से हमें इस रोप भी बना कर तयार करेंगे आप देखिए पीछे मेरे एक दो यह तीन इस तरीके से यह चेंज बन गई हैं पहले एक प्लावर का पेटल आया के दो फूलावर्सके पैटल आये अब मदें dartू भावर्सके पैटल आए गिर इसी तरीकिसरे पैटल को बढ़ाते जाएंगे को आपके हर स आइस कि आम तरुट जाये कर देजा के आए थाए को भी कट गर दिनtså issues फर arte समय को निए तरम पालने कर देंगे है में फिर से द्रीकी इवार्ग के निखेया साधा कर दिना पिर से हम अपना रा यह लेंगे और सते कशें कपना लेंगे इसमें इसी तरीके से एक, दो, तीन, चाटान, छह, छह रोज की तब यह हम बनाने गाए इसी तरीके से इसमें सब में 6-6 petals बनाएंगे से फिर पहले इसमें बनाएं छह, फिर दो chain, फिर इसमें 6 lines, फिर दो chain, फिर दो chain, फिर अगली chain में आ जाएंगे इसी तरीके से हमें इस लाइन को भी कम्प्लीट कर लेना है बनाकर So friends, मैंने अपनी यह रोभी बनातर कम्प्लीट कर लिए अब इसको फिर से हम इस तरीके से जॉइन कर लेंगे इसे और धागे को कट कर देंगे एक्स्ट्र धागे को जो निकला हुआ बाहर की तरफ इसको इस तरीके से क्रोशे में अंदर दिख लेंगे अब हम अपना दूसरा कलर लेंगे और फिर से इस खनी एक नॉट बनाएंगे और इसको जॉइन कर लेंगे हम ऐख कर से क्ट कर लेंगे कर लेँवाँ sì सब्सक्राइब बनाने के लिए बनानी के लिए मेरी नेक्स वीडियो में मिलते हैं आम उसमें आम काला जी की हैड बनाना सीखेंगे फिर से मिलते हैं हमारी नेक्स वीडियो में तापकीं पत्वकी आपकी लाँ प्याग्याओ कि वाटी एक्टूर एक एक्तां की बाए धी रहागा I